नमस्कार दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं आज आपको UPSSSC PET exam के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराऊंगा। अगर आपको इस वीडियो का PDF file चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर क्लिक कर कर उस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज आपको ज्योग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा जो कि एग्जाम में 6 से 7 सवाल आते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं आज के पहले प्रश्न से। तो आज का पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक झील तंजानिया युगांडा के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है? मालावी, चाड या विक्टोरिया या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा विक्टोरिया लेक। तंजानिया और युगांडा के बीच बहुत ही बड़ी सीमा बनाती है। एक तरह से देखा जाए तो अफ्रीका की सबसे बड़ी झील में शामिल है। सबसे बड़ी झील में विक्टोरिया लेक शामिल है, जिसमें 2-3 देश शामिल है, जिसमें तंजानिया युगांडा आप सामने ही देख रहे हैं। और इससे काफ़ी हद तक बहुत सारे जगहों पे जैसे जल प्रबंधन की व्यवस्था से लेके बहुत सारी चीज़ें और भी सुविधाएं उपलब्ध कराती है। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व की सर्वाधिक खारे जल की झील वॉन झील किस देश में स्थित है? चीन में, तुर्की में, इराक में या फ्रांस में? तो इसका सही उत्तर होगा टर्की। वॉन झील इराक में है। वॉन झील के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। वॉन झील की अगर बात की जाए कि कितना खारा जल है तो इसकी प्रतिशतता खारे जल की कितनी है? 333% यह खारा है। साथ ही यह तुर्की में स्थित है और यह अपने खारेपन के कारण ही बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? अफ्रीका को, अंटार्कटिका को, ऑस्ट्रेलिया को, यूरोप को। तो इसका सही उत्तर होगा अंटार्कटिका। इसको श्वेत महाद्वीप क्यों कहा जाता है? आप खुद ही लॉजिक लगा सकते हैं कि पूरा का पूरा अंटार्कटिका जो है बर्फ से ढका हुआ है और बर्फ किस कलर की होती है? सफ़ेद कलर में दिखती है। Because of that इसको क्यों कहा जाता है? इसको श्वेत महाद्वीप के रूप में जाना जाता है। आइए अगले प्रश्न की बात, किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? अफ्रीका को, यूरोप को, ऑस्ट्रेलिया को या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर होगा यूरोप। तो आपको पता है कि यूरोप में बहुत सारे प्रायद्वीपीय नदियां और जो बहुत सारे ढेर सारे प्रायद्वीपीय द्वीप पाए जाते हैं। Because of that यहाँ पे यूरोप को एक प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? अफ्रीका को, यूरोप को, ऑस्ट्रेलिया को या एशिया को? तो इसे महाद्वीपों का महाद्वीप एशिया को कहा जाता है, क्योंकि ये महाद्वीप बहुत सारे यहाँ पे बहुत ही सारे द्वीपों की संख्या है, बहुत सारे महाद्वीप पाए जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इंडोनेशिया, मलेशिया और बहुत ही ढेर सारे, इवन आपके भारत में भी बहुत सारे द्वीप हैं, जैसे कि अंडमान निकोबार आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे इसीलिए इसे महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? ऑस्ट्रेलिया, एशिया, अंटार्कटिका या इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही उत्तर होगा ऑस्ट्रेलिया। क्यों इसे एक द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है? क्योंकि हम जब भी द्वीप की बात करते हैं, एक द्वीप की बात करते हैं, तो द्वीप कैसे बनता है? जो भी कोई ऐसा पार्ट है, जो भी ऐसा कोई लैंड पार्ट है जो कि तीन तरफ से तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, जल से घिरा हुआ है, तो उसी को हम द्वीप कह देते हैं। तो आपको मालूम है ऑस्ट्रेलिया क्या है? ऑस्ट्रेलिया चारों तरफ से जल से घिरा हुआ है, चारों तरफ से जल से घिरा हुआ है, इसीलिए इसे द्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है अंटार्कटिका, अफ्रीका, यूरोप या ऑस्ट्रेलिया। तो इसका सही उत्तर होगा ऑस्ट्रेलिया। हमें मालूम है कितने महाद्वीप हैं, टोटल 7 कॉन्टिनेंट पाए जाते हैं, 7 महाद्वीप पाए जाते हैं। उन 7 महाद्वीपों में सबसे बड़ा अगर कभी पूछा जाए तो सबसे बड़ा कौन सा होगा? सबसे बड़ा आपका एशिया महाद्वीप है, जिसका क्षेत्रफल बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। और सबसे छोटे की बात की जाएगी, सबसे छोटे की बात की जाए तो कौन सा हो जाएगा? सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप हो जाएगा। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। ड्रैंकन्सबर्ग पर्वत कहाँ पे पाया जाता है? दक्षिण अफ्रीका में है, जाम्बिया में है, नामीबिया में है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा दक्षिण अफ्रीका। ड्रैंकन्सबर्ग पर्वत अफ्रीका की एक महत्वपूर्ण पर्वत श्रृंखला है, जिसमें बहुत सारे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, खनिज पदार्थ पाए जाते हैं और ये कई देशों में फैली हुई श्रृंखला भी है। खास करके दक्षिण अफ्रीका में इसका काफ़ी महत्व है। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसे विश्व की छत कहा जाता है? पामीर को, काराकोरम को, तियानसेन को, इनमें से कोई नहीं। तो सबको मालूम है इसका उत्तर क्या होगा? पामीर। पामीर पठार को, पामीर पठार को विश्व की छत कहा जाता है, विश्व की छत कहा जाता है, क्योंकि इसकी ऊंचाई जो है, हाइट जो है, लगभग 5000 मीटर के आसपास है और यह बहुत ही ऊंचा पठार होने की वजह से इसको विश्व की छत कहा जाता है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है, आल्प्स, हिमालय, रॉकी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा आल्प्स। ठीक है, आल्प्स पर्वत श्रृंखला यूरोप में पाई जाती है। और रॉकी माउंटेन्स कहाँ पाए जाते हैं? अगर रॉकी माउंटेन्स की बात की जाए तो रॉकी माउंटेन्स पाए जाते हैं आपके यूएसए के में। और हिमालय आपका पता है कि चीन, पाकिस्तान और हिंदुस्तान तीनों जगह पे फैला हुआ है, इवन म्यांमार तक हिमालय की श्रृंखला जाती है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा महासागर है अटलांटिक महासागर, आर्कटिक महासागर, प्रशांत महासागर या हिंद महासागर। तो इसका सही उत्तर होगा प्रशांत महासागर। प्रशांत महासागर सारे महासागरों में सबसे बड़ा है और आर्कटिक महासागर सारे महासागरों में सबसे छोटा। आर्कटिक क्या कह सकते हैं इसको? आर्कटिक महासागर सारे महासागरों में सबसे छोटा है और सबसे बड़े की बात की जाएगी हमेशा तो प्रशांत महासागर आएगा। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल है गोबी, लूट, काविर या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा गोबी। आइए इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। तो गोबी मरुस्थल कहाँ पे है? तो गोबी मरुस्थल आपके मंगोलिया वाले पार्ट में पाया जाता है। मंगोलिया और चाइना दोनों पार्ट में पाया जाता है। और विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल ये है, गोबी मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल है। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। आटाकामा मरुस्थल किस दक्षिण अमेरिकी देश में है? ब्राजील में है, चिली में है, पेरू है, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा चिली। तो चिली देश जो है दक्षिण अमेरिका में है। चिली देश कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका में है। और आटाकामा के बारे में पता है कि विश्व का का सबसे शुष्कतम मरुस्थल है। इस समय यह इसलिए फेमस चल रहा है कि अभी यहाँ पे कुछ फूल पौधे देखे गए हैं, कुछ फूल पौधे उगते हुए देखे गए हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे छोटा महासागर है अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर या इनमें से कोई नहीं। अभी आपको मैंने बताया इसका क्या उत्तर होगा, आर्कटिक महासागर। आर्कटिक महासागर पूरे विश्व में सबसे छोटा महासागर और सबसे बड़े महासागर की बात की जाएगी तो क्या आ जाएगा, प्रशांत महासागर। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अंतरिक्ष में पहुंचने वाला विश्व का प्रथम व्यक्ति कौन है? Major Yuri Gagarin, Valentina Tereshkova, Rakesh Sharma या नील आर्मस्ट्रांग। तो इसका सही उत्तर होगा major Yuri Gagarin. Major Yuri Gagarin कहाँ के थे? मेजर यूरी गागरिन रसिया के थे, यानी रूस के थे, एक कॉस्मोनॉट थे, एक अंतरिक्ष यात्री थे। और वेलेंटीना तेरेस्कोवा अगर कभी महिला की बात की जाए कि पहली महिला जो कि अंतरिक्ष में पहुंची तो उनका नाम क्या था? पहली महिला वेलेंटीना तेरेस्कोवा थी। तो आपको ये दोनों चीज़ें याद रखनी है, ठीक है। सोयुज यान से इनको अंतरिक्ष में भेजा गया था। और राकेश शर्मा की अगर बात की जाए तो राकेश शर्मा प्रथम भारतीय हैं जिन्होंने अंतरिक्ष में यात्रा की थी, प्रथम भारतीय हैं जिन्होंने अंतरिक्ष में यात्रा की थी। और नील आर्मस्ट्रांग के बारे में अगर बात की जाए तो नील आर्मस्ट्रांग प्रथम व्यक्ति हैं जो कि चंद्रमा पे पहुंचे थे, जो कि चंद्रमा पे पहुंचे थे, जो कि चंद्रमा पे पहुंचे थे। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। विश्व का प्रथम नगर जिस पर परमाणु बम गिराया गया था, लाओस, दिल्ली, हिरोशिमा या अन्य। तो सही उत्तर क्या होगा? हिरोशिमा। हम सबको पता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय अमेरिका ने क्या किया था? हिरोशिमा और नागासाकी दो शहरों, यानी जापान के दोनों शहर हैं, जापान के दोनों शहर हैं, हिरोशिमा एवं नागासाकी, हिरोशिमा एवं नागासाकी, इन दोनों शहरों पर परमाणु बम गिराया था। और इसमें से भी सबसे पहले 9 तारीख को, 9 जुलाई 1945 को हिरोशिमा पे, और उसके बाद 15 जुलाई 1947 को नागासाकी पर ये बम गिराए गए थे। तो आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा देश है जर्मनी, रूस, इंडोनेशिया, संयुक्त राज्य अमेरिका। तो इसका सही उत्तर होगा रूस। विश्व के सबसे बड़े देशों में रूस आता है। और कभी भारत की बात की जाए कि भारत का स्थान विश्व में क्षेत्रफल के हिसाब से कौन सा है, तो इसका स्थान है 7वां। आइए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड, आइसलैंड, जम्बू द्वीप या अन्य। तो इसका सही उत्तर होगा ग्रीनलैंड। ग्रीनलैंड द्वीप कहाँ पे है? ग्रीनलैंड द्वीप यूएसए के पास में आप देखेंगे थोड़ा सा आगे पाया जाता है अगर आप मैप में देखेंगे। साथ ही अगर देखा जाए कि ग्रीनलैंड पे कौन से देश का कब्जा है तो डेनमार्क, हमेशा रखना है, डेनमार्क का कब्जा ग्रीनलैंड पे है। और ग्रीनलैंड विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। आज के ज्योग्राफी के प्रश्न समाप्त होते हैं। अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बेटा तुरंत सब्सक्राइब करें ताकि नेक्स्ट वीडियो में आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। साथ ही लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और लगातार वीडियो देखने के लिए अपडेटेड रहें हमारे यूट्यूब चैनल पे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।